So hey guys, welcome back to our channel. So friends, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सैनिक स्कूल का एंट्रेंस एग्ज़ाम 28 जनवरी को कंडक्ट करवा दिया गया है और आप लोग जो है बेसब्री सा उस, उसका रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं ये वीडियो में आपको बताऊंगा कि उसका रिज़ल्ट कब आएगा और रिज़ल्ट आने से पहले क्या-क्या जो प्रोसेसेस हैं वो होंगी, आपका ओ एम आर कैसे डिस्प्ले करवाया जाएगा, आंसर की कैसे रिलीज़ होगा सैनिक स्कूल का ये, और कैसे आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना है ई काउंसलिंग पोर्टल पे, तो वो सारा कुछ मैं इस वीडियो में आपको एंड तक बता दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी दूसरा वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो सारा भी जो पोस्ट एग्जामिनेशन एक्टिविटीज़ और डिक्लेरेशन ऑफ रिज़ल्ट है मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। और जो अभी मैंने ओपन कर रखा है वो सैनिक स्कूल का इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, तो मैं जो भी आपको बताऊंगा वो बिल्कुल ही ऑफिशियली होगा, ठीक है, क्योंकि ये खुद सैनिक स्कूल के द्वारा जारी किया गया है। और ये मैं बताऊंगा आपको एन टी ए के द्वारा ये जारी किया गया है, ठीक है। तो इसी से पढ़ के मैं आपको सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको बता दूंगा। और कट ऑफ पे मैंने एक वीडियो बना रखा है पहले ही, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है सैनिक स्कूल का कट ऑफ पे class 6 और class 9 दोनों के लिए, तो इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। सो गाइज़, आज का इम्पोर्टेंट टॉपिक जो मैं, मैं बात करना चाहता हूँ वो अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले रिज़ल्ट डेट के बारे में बात कर लेते हैं कि रिज़ल्ट रिलीज़ कब होगा। सो रिज़ल्ट जो है 28 जनवरी का जो रिज़ल्ट है वो एक्सपेक्ट किया गया है कि फरवरी के लास्ट वीक में रिलीज़ होगा। डेट एक्सटेंड भी हो सकता है, लेकिन अभी पहला डेट जो बताया जा रहा है, ठीक है, वो फरवरी के लास्ट वीक में, ठीक है, लास्ट वीक ऑफ फरवरी में रिलीज़ होगा। तो अभी रिज़ल्ट रिलीज़ होने से पहले भी काफ़ी कुछ जो है एक्टिविटीज़ कराया जाता है। रिज़ल्ट होने से पहले आपका जो है O M R sheet official website पे अपलोड किया जाएगा। आंसर की को चैलेंज करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। आंसर की आपको चैलेंज, आपको लगता है कि नहीं मेरा जो आंसर है वो सही है, इनका गलत है, रिज़ल्ट के बाद वो चैलेंज करने का ऑप्शन आएगा आपको चैलेंज करने का, ठीक है। आपको लगता है कि मेरा मार्क्स जो है काफ़ी कम आया है, आप असंतुष्ट हैं अपने मार्क्स से, या कोई क्वेश्चन आपको लगता है कि सही है, ठीक है, तो उसे आप जो है चैलेंज कर सकते हैं। वो भी चैलेंज करने का ऑप्शन जो है वो सैनिक स्कूल के पोर्टल पे आएगा। तो कितना पैसा लगेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले पोस्ट एग्जामिनेशन एक्टिविटीज़ हम बात कर लेते हैं। तो एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि रिज़ल्ट जो है वो फरवरी के एंड तक आएगा। अब आगे का जो जो भी प्रोसेस है वो मैं आपको बता देता हूँ। Display of scan copies O M R sheet on website. तो सबसे पहले O M R sheet result आने से पहले ही आपका ओ एम आर सीट जो है आपके वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। आपने जो ओ एम आर सीट में भरा था, आपका जो खुद का ओ एम आर सीट है, तो वो सेम टू सेम जो है उसका फ़ोटो जो है वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। अब इसमें जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है मैं केवल वही आपको बताऊंगा।
बाकी जो बाकी जो पॉइंट्स अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके, या फिर अगर आपके पास इन्फॉर्मेशन बुलेटिन होगा तो पेज नंबर 40 पे है ये है, तो आप इसे देख सकते हैं यहाँ पे। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें बी वाला पॉइंट है कि applicant will be given an opportunity to submit representation slash online against the O M R grading paying a non refundable processing fee for rupees hundred per question challenged. यानी कि अगर आपको लगता है कि जो N N D N T A वाले एक ऑफिशियल आंसर की निकालेंगे, ठीक है, अगर आपको लगता है कि उनका आंसर की गलत है, कहीं भी आपको लगता है कि उनका आंसर की गलत है, आपको उनको चैलेंज करना है, तो अगर आप चैलेंज उनको करना चाहते हैं तो आप तो आपको सौ रुपये पर क्वेश्चन लगेंगे, आपको सौ रुपया देना पड़ेगा चैलेंज करने के लिए, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आपको लगता है कि वो उन्होंने जो आंसर की निकाला है वो ए, ए, कोई भी क्वेश्चन गलत है, एक हर एक क्वेश्चन को अगर आप चैलेंज करते हैं तो आपको सौ रुपये फ़ी देने पड़ेंगे, जो कि नॉन रिफंड रिफंडेबल होगा, वो आपको रिफ़ंड नहीं किया जाएगा, कभी भी आपको वो रिफ़ंड नहीं किया जाएगा। इसलिए सोच समझ के आपको चैलेंज करना होगा, ठीक है। और आगे बात कर लेते हैं कि ये डी वाला पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है कि applicants are advise to visit the website this for viewing and downloading the image of O M R sheet. O M R sheet का इमेज, ओ एम आर सीट जो है कौन से वेबसाइट पे अपलोड होगा आपका, तो इस वेबसाइट पे अपलोड होगा। आप यहाँ से जो है आप देख सकते हैं अपना। लेकिन अभी अभी टाइम है O M R sheet upload होने में, अभी बहुत ज़्यादा टाइम है। मैं ये आपको पहले ही बता दे रहा हूँ प्रोसेस, ताकि आपको पता चल जाए, ठीक है। अभी तक कुछ भी ये सब नहीं हुआ है, मैं बस आपको प्रोसेस बता रहा हूँ। अगर कुछ भी होता है, कोई भी इंफॉर्मेशन आता है तो मैं चैनल पे वीडियो बना के आप तक पहुँचा दूंगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं display of answer key for challenge. यहाँ पे देखिए जो मैंने अभी बताया वो यहाँ पे पॉइंट्स में, यहाँ पे ढेर सारे पॉइंट्स में आपको दिए गए हैं, तो आप यहाँ से ये आप देख सकते हैं, ये सारे पॉइंट्स जो है आप इसे पढ़ लीजिएगा। जो भी बताया मैंने वो यहाँ पे दिया हुआ है और कुछ खास यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो सॉरी सॉरी ये जो है एक आंसर की के लिए यहाँ पे 200 फ़ी लगेंगे, जो मैंने अभी बताया वो ओ एम आर सीट के लिए है, ठीक है। रुपीज़ हंड्रेड पर क्वेश्चन चैलेंज। अगर आपको लगता है कि मेरा ओ एम आर सीट जो है थोड़ा उसमें गड़बड़ हो गया तो उसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ देने पड़ेंगे। लेकिन अगर आपको आंसर चैलेंज करना है तो आपको और ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, यानी कि टू हंड्रेड पर आंसर चैलेंज आपको लगेगा, ठीक है। तो आंसर की के लिए 200 पर आंसर लगेगा। और अगर आपको लगता है कि ओ एम आर में कुछ गड़बड़ी है तो उसके लिए आपको सौ सौ रुपीज़ हंड्रेड आपको देने पड़ेंगे पर क्वेश्चन के लिए, ठीक है। तो ये एन टी ए का आंसर की चैलेंज है, ओ एम आर कैसे अपलोड होगा इस तरीके से आपको बताना है। फिर यहाँ पे डी आप पॉइंट देख लीजिए, no individual candidate will be inform about the acceptance और non acceptance of his her challenge. अगर आप जो है चैलेंज करेंगे आंसर की को तो किसी को ये बताया नहीं जाएगा या कि आपका जो चैलेंज है वो एक्सेप्ट किया गया है या सही है या गलत है, ठीक है, किसी को ये इन्फॉर्म नहीं किया जाएगा, ठीक है। और फाइनल आंसर की जो है चैलेंज करने के बाद ही रिलीज़ होगा। पहले तो नॉर्मल आंसर की रिलीज़ होगा और फाइनल आंसर की चैलेंज करने के बाद रिलीज़ होगा। उसके बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि result will be declared within six week after the exam. यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये लिखा हुआ है कि रिज़ल्ट जो है इस वेबसाइट पे जो है छः वीक के बाद, एग्ज़ाम के छः वीक के बाद रिलीज़ होगा, छः वीक के बाद। तो अभी तो काफ़ी टाइम है, फेब्रुवरी एंड तक जो है रिलीज़ हो सकता है, लेकिन फिर भी वो वो केवल फोर्थ वीक है, ठीक है, छः वीक के बाद ही रिलीज़ होगा। यानी कि आप देख लें कि मार्च तक, सेकंड वीक ऑफ मार्च या थर्ड वीक ऑफ मार्च तक भी जा सकता है रिज़ल्ट। तो रिज़ल्ट जो है या तो मार्च में ही ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि मार्च में ही रिलीज़ होगा, मार्च के सेकंड वीक फर्स्ट वीक तक ही रिलीज़ होगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में, तो इसलिए आपको ये सब देखते हुए चलना है। बाकी इन्फॉर्मेशंस आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। कट ऑफ और क्वालिफाइंग क्राइटेरिया के बारे में मैंने पहले ही बता दिया है। रिज़ल्ट के बाद मेरी मेरिट लिस्ट रिलीज रिलीज़ होगा, ये बाद की बात है। रिज़ल्ट आने के बाद मैं इस पर बताऊंगा कि कैसे जो है exam sorry merit list release होगा और कैसे आपका नाम उसमें सेलेक्ट हुआ है, आपको देखना है, ठीक है। तो ये था रिज़ल्ट और आंसर की के बारे में। तो रिज़ल्ट आने से पहले सबसे पहले आपको आपके ओ एम आर सीट को अपलोड कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको अगर चैलेंज करना है कि आंसर की फिर रिलीज़ किया जाएगा, आंसर की आपको चैलेंज करना है तो वो आप कर सकते हैं। उसके बाद आंसर की चैलेंज कर लेने के बाद आपका रिज़ल्ट रिलीज़ होगा। रिज़ल्ट जो है वो छः वीक के अंदर में रिलीज़ हो जाता है या ठीक है, तो छः वीक के अंदर में रिलीज़ होगा, तो यानी कि मार्च या फरवरी के एंड तक भी रिलीज़ हो सकता है रिज़ल्ट। अगर उसमें नहीं रिलीज़ हुआ तो मार्च के मार्च के सेकंड वीक तक रिलीज़ होगा सैनिक स्कूल का रिज़ल्ट, ठीक है गाइस। तो ये था टोटल इन्फॉर्मेशन रिज़ल्ट के बारे में और पोस्ट एग्जामिनेशन एक्टिविटीज़ के बारे में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में।